हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? आज हम फूल के बारे में चर्चा करेंगे, पुष्प के बारे में। वह पुष्प जिसे हम सब जानते हैं, वैज्ञानिक नज़रिए से पुष्प क्या है। हम सभी के सभी कार्यक्रमों में, कोई भी, चाहे वो वैवाहिक कार्यक्रम हो, कोई भी सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, पूजा का कार्यक्रम हो, हर कार्यक्रम में अगर उपयोग किया जाता है तो पुष्प का उपयोग हर जगह होता है। फूल हमारी संस्कृति से भी जुड़ा हुआ है। बहुत जगह भावनाओं को व्यक्त करने का माध्यम भी पुष्प है। एक पुराना गाना है, फूल आहिस्ता फेंको, फूल बड़े नाजुक होते हैं। फूल पे बहुत सारे गाने भी बने हैं। तो प्रश्न उठता है कि पुष्प क्या है। मेरा प्रश्न आप सभी बच्चों से है कि पुष्प क्या है। प्यारे बच्चों, पुष्प यानी कि फूल आवृत बीजियों का जनन अंग है। आवृत बीजी क्या है? आर एच व्हिटेकर ने 1969 में संपूर्ण जीव जगत को पांच जगत में बांटा। इसके अंतर्गत मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। प्लांटी यानी कि पादप जगत को फिर आगे उनके विकासीय क्रम के आधार पर बांटा गया। उसके आधार पे एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। सबसे विकसित जो श्रेणी है वो एंजियोस्पर्म्स की है और एंजियोस्पर्म्स की ही पहचान है कि उनमें पुष्प यानी कि फूल पाए जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे आसपास जितने भी पौधे हैं, अगर उनमें आप पुष्प देखते हैं तो वो आप वहीं पे मान के चलिए कि वो एंजियोस्पर्म के सदस्य हैं, क्योंकि आवृत बीजियों में ही पुष्प पाए जाते हैं। ये बिल्कुल निश्चित बात है। उसमें अलग बात है, वे एक बीजपत्री हो सकते हैं, द्विबीजपत्री हो सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पुष्प आवृत बीजियों की विशेष पहचान है। मेरे प्यारे बच्चों, आज जो हम बात कर रहे हैं वो यूनिट सिक्स में रिप्रोडक्शन के अंतर्गत जो लेसन टू है, sexual reproduction in flowering plants. Flowering plants में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, इसी को क्रमशः हम जानेंगे, जिसके प्रथम भाग में आज हम सबसे पहले flower को जानेंगे, पुष्प को जानेंगे। तो देखिए पुष्प होता क्या है। Flower a fascinating organ of angiosperms. पुष्प जो होता है वो आवृत बीजियों का एक आकर्षक अंग है। हम सब जानते हैं, हम सबको आकर्षित करते हैं विभिन्न तरह के रंग बिरंगे पुष्प। तो पुष्प आवृत बीजियों का एक आकर्षक अंग है। दूसरी चीज, Flowers are specialized to perform sexual reproduction in angiosperms. यानी एंजियोस्पर्म्स में जो इनका मुख्य कार्य है पुष्प का, वह है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का काम यही करते हैं, पुष्प का ही काम है कि अपनी पीढ़ी को ये आगे ले जाते हैं। ध्यान रहे कि ये केवल एंजियोस्पर्म में पाए जाते हैं, ये बाकी में नहीं पाए जाते। एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स में ये नहीं पाए जाते। दूसरी बात क्या है कि flowers are basically modified condense shoot. Shoot जमीन के ऊपर के उस भाग के, जो प्लांट्स होते हैं जमीन के ऊपर के पूरे भाग को सूट कहते हैं। तो ये मॉडिफाइड सूट्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड सूट होते हैं। क्या? पुष्प यानी कि flower. ठीक है, तो एक flower, एक टिपिकल flower के जो सारे पार्ट्स होते हैं, आज हम उस पर बात करेंगे कि एक प्रारूपी पुष्प की संरचना, atypical structure of a flower क्या होता है। तो अगर हम बाहर से अंदर की तरफ चलें तो वह भाग जो पुष्प को तने से जोड़ता है उसको पुष्प वृंत या पेडिसिल कहते हैं। वह भाग जिस पर पूरा पुष्प आधारित होता है, यानी कि पुष्प का आसन पुष्पासन कहलाता है, इसको थैलेमस कहते हैं इंग्लिश में। अब हम बाहर से अंदर की तरफ चलेंगे पुष्प के भागों को जानने के लिए। तो सबसे बाहरी भाग को, ये बाह्य भाग में होता है, सबसे बाहरी भाग में होता है, इसको हम बाह्यदल कहते हैं या सेपल उसकी यूनिट होती है। ध्यान रहे, एक इकाई को सेपल कहते हैं और पूरे चक्र को, समस्त इकाइयों को एक साथ हम कैलेक्स या बाह्यदल पुंज कहते हैं। ठीक, इसके बाद जो सबसे चमकीला चटकीला भाग होता है मोस्टली ज़्यादातर पुष्पों में, उसको हम पेटल या दल कहते हैं। और इस पूरे समूह को, इस पूरे चक्र को, होल को हम कोरोला या दलपुंज कहते हैं। एक को दल या पेटल कहते हैं और पूरे समूह को दलपुंज या कोरोला कहते हैं। तीसरा जो चक्र होता है यह नर चक्र कहलाता है, जिसको पुमंग कहते हैं। पुमंग स्टेमन से बना होता है, पुंकेसर बना होता है, पुंकेसरों से बना होता है, यानी कि पुमंग की जो इकाई है, यूनिट है, वो स्टेमन अर्थात पुंकेसर है। पुंकेसर के दो भाग होते हैं, एक एंथर होता है जिसको परागकोश कहते हैं, जिसमें परागकण बनते हैं, जो कि नर युग्मकोद्भिद है, मेल गैमेटोफाइट होता है पौधों का, उसका निर्माण इसी पराग कोश में होता है, एंथर में होता है। और इस एंथर को ये तंतु के द्वारा ये जुड़े होते हैं, एक फिलामेंट के द्वारा यहाँ से जुड़े होते हैं। यह मोस्टली यहाँ से जो बेसिक होता है थैलेमस से यहाँ से निकलता है, कभी-कभी किन्हीं-किन्हीं पौधों में आ, उनके पुष्प के पेटल से भी जुड़े रहते हैं।
इसके बाद जो सबसे इनर मोस्ट और सबसे इम्पोर्टेंट भाग होता है, इसे पुष्प का मादा भाग कहते हैं, मादा जनन अंग कहते हैं, जिसको गायनेशियम या जायांग कहा जाता है। इसकी इकाई को, यूनिट को या तो कार्पेल अंडप कहते हैं या फिर पिस्टिल या स्त्री केसर कहा जाता है। दोनों में से आप कुछ भी कह सकते हैं। आप देखें, जैसे आप टमाटर लेते हैं, टमाटर को ऐसे काटिए जिसमें उसमें खांचे बने होते हैं ना, उतने उसके कार्पेल होते हैं, उतने कार्पेल। अगर दो हैं तो बाई कार्पेल ली, तीन है तो ट्राई कार्पेल ली, बहुत सारे हैं तो मल्टी कार्पेल ली, इस तरह से होता है। अगर ये जुड़े हैं तो उसको, ये सारे कार्पेल्स अगर बाहर से देखने में नहीं गिनती में आ रहे हैं कि कितने हैं, तो उसको सिनकार्पस कहते हैं। और अगर ये सारे कार्पेल अलग-अलग हैं, बाहर से ही देखने में गिनती में आ रहे हैं, तो उसको एपोकार्पस कहते हैं। अब बात करते हैं एक कार्पेल में क्या-क्या भाग होता है। तो ये पूरे गायनेशियम में अगर एक ही कार्पेल मान के चलें कि इसमें एक ही कार्पेल है, तो इसमें क्या-क्या होता है। इसमें सबसे ऊपर होता है वर्तिकाग्र, जिसको हम स्टिग्मा कहते हैं। इसके नीचे जो होता है इसको वर्तिका कहते हैं, स्टाइल। वर्तिका के अग्रभाग को ही वर्तिकाग्र कहा गया, वर्तिका का अग्रभाग वर्तिकाग्र। इसके बाद स्टाइल यानी कि वर्तिका, और जो नीचे का ये फूला भाग होता है इसको ओवरी या अंडाशय कहते हैं। भविष्य में इसी से फल का विकास होता है, इसीलिए फल की परिभाषा ही कही जाती है, परिपक्व अंडाशय को फल कहते हैं। यही जो ओवरी है, अंडाशय है, इसी से फल का विकास होता है आगे चलकर। तो फूल और फल ये दोनों आवृत बीजियों की विशिष्ट पहचान है। अब देखिए एक ओवरी के अंदर क्या होता है। एक ओवरी के अंदर ओव्यूल हो सकता है, एक भी हो सकते हैं, एक से अधिक भी हो सकते हैं। जैसे एक ओव्यूल होता है धान में, मक्का में, आम में एक ही ओव्यूल होता है। कई ओव्यूल, इस ओव्यूल यानी बीजांड से बीज का विकास होता है। अगर किसी फल में एक ही बीज हो तो इसका मतलब उसमें एक ही ओव्यूल है। किसी फल में, आ, किसी फल में अगर कई बीज हों तो इसका मतलब कई उसमें ओव्यूल्स होंगे। क्यों? इन्हीं ओव्यूल्स से ही आगे चलकर बीज का निर्माण होता है। ध्यान दें कि ओवरी आगे चलकर फल का निर्माण करती है और ये ओव्यूल्स जो होते हैं आगे चलकर बीज का निर्माण करते हैं, जिससे इनकी संतति, इनकी जनरेशन आगे बढ़ती है। इस ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियोसैक या भ्रूण कोश होता है। बीज में क्या होता है? बीज में भ्रूण होता है।
उसी भ्रूण से ही, उसी भ्रूण में उस पौधे की समस्त रचना के लिए जो डीएनए होता है, ब्लूप्रिंट होता है, वो उसी भ्रूण में निहित होता है। तो उसी भ्रूण के अंदर जो कि एम्ब्रियो सैक में पाया जाता है, भ्रूण कोश में पाया जाता है, उसका विकास इसमें होता है। प्यारे बच्चों, हमें पूरी उम्मीद है कि इस पूरे में आप ज़रूर कुछ न कुछ नया ज़रूर जाने होंगे, और ऐसे में एक लाइक तो बनता ही है। और इसी के साथ साथ आप इसको सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत सारे नए वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, और इसको शेयर करिए। तो इसी के अगले भाग में हम बहुत जल्दी मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद।